सब्सक्राइब कीजिए दे आईयस चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने की 16 जन्वरी को केंदरी ग्रह मंत्री अमर्शाह और बुरूश अर्नार्थियों की प्रतनिध्यों ने तृपुरा के मुख्य मंत्री विपलब कुमार देव और मिजोरम की मुख्य मंत्री जोरम थंगा की मौझूदगी में मिजोरम से बुरूश अर्नार्थियों के संकट को समाप्त करने के लिए एक समझोते पर हस्ताक्षर किया है ग्रेमंत्री मिर्शाह ने बताया कि तरपुरा में लगभग 30,000 बुरुशर नार्थियों को बसाने के लिए 600 करुण रुपए का पैकेज दिया गया है ग्रेमंत्री शाह ने बताया कि बुरुशर नार्थियों को वहाँ पर 40-30 फीट का एक आवासी प्लाट मोहिया करा जाएगा और समझोतों के मुताबिक उनके परिवार के नाम पर धनराशी फिक्स डिपोजिट की जाएगी इसके सायथी इन शर्णार्थियों को 5000 रुपए प्रतिमाह धनराश की नगत सहायता दी जाएगी ग्रेमंत्री ने कहा कि अगले दो सालों तक बुरुशर नार्थियों को पूरा डाशन भारत सरकार दोरा दिया जाएगा और मकान बनाने के लिए एक दशमलो पांच लाख रुपए की रकम भी बत और सहायता दी जाएगी दीनस में आज हम समझेंगे कि बुरु जनजाती क्या है साथी समझेंगे कि बुरु जनजाती मिजोरम को छोड़ कर तृपुरा का रुख क्यों कर रही है बुरु पूरोतर में बसने वाला एक जनजाती समू है मिजोरम के जरतर बुरु जनजाती की लोग मामित और कोलासब जिलों में रहते हैं पहले बुरु जनजाती का तृपुरा में विस्थापन हुआ था आमतोर पर इस जनजाती को रियांग भी कहा जाता है ये जनजाती बुरु भाशा बोलती है और इस भाशा की अपनी कोई लिपी नहीं है बुरु जनजाती के अंतरगत अनिक उपजातियां आती है बुरु जनजाती के लोग पहले जूम खेती करते थे जिसमें जंगल के एक हिस्से को साफ करके वहाँ खेती किया करते थे कुछ सालों बाद ये उस जमीन को छोड़कर जंगल के दूसरे भाग में खेती करने के लिए चले जाते थे ऐसे में बुरू जंजाती के लोगों को बंजारा जंजाती भी माना जाता है दरसल ब्रू जन्जाति के मिजो रüm से तृपरा प्रवास का कारण मिजो जन्जाति का ब्रू जन्जाति को बाहरी जन्जाति समझना और उनके साथ हिंसा करना माना जाता है आम तोर पर पूरोतर में लोग अपनी जाती पहचान जैसे खानपान, पहनावा और भाशा को लेकर बहुत भावुख होते हैं जनजाती पहचान को मुद्दा बना कर वहां लोग अलग राष्ट की मांग करते आए हैं मिजो उग्रवादी समूहों दोरा भी इस प्रकार की मांग की गई लेकिन जब ऐसा होने की संभावना दूर नजर आने लगी तो मिजो उग्रवादी समूहों ने उन जनजातियों को अपना निशाना बनाया जिन्हें वो बाहरी समझते थे साल 1995 में ब्रू और मिजो जनजातियों के बीच टकराव बढ़ने से यंग मिजो एसोशेशन और मिजो स्टूडन्स एसोशेशन ने ब्रू जनजाति को बाहरी घोशित कर दिया इसके बाद ब्रू जनजाति मिजो जनजाति के निशाने पर आ गई साल 1997 में ब्रू उग्रवादियों के द्वारा एक मिजो अधिकारी की हत्या कर दी गई इसके बाद सही से लाके में ब्रू लोगों के खिलाप अतिधिक हिंसा हुई जिसके बाद ब्रू जंजात्र को मिजोरम छोड़ कर तिरपुरा जाना पड़ा मौजुदा वक्त में ब्रू लोगों के समक्ष सबसे बड़ी मांग सुरक्षा की रही है सरकार के द्वारा उन्हें सुरक्षा के लिए आश्वासन तो दिया जा रहा है लेकिन ब्रू लोग इससे आश्वास्त नहीं है दरसल बुरू लोगों की मांग एक ही स्थान पर बसने की है वे अपने मंदिर और खेतों के लिए जमीन की मांग कर रहे हैं इसे मिजोरम सरकार दोरा स्विकार नहीं किया गया बुरू लोगों दोरा मिजोरम में विधान सभा और नौकरियों में आरक्षन की मांग की गई है इसे मिजोरम सरकार दोरा अस्वीकार कर दिया गया है बुरू जनजाती को स्थाई जीवन देना भी सरकार के लिए प्रमुक चुनौती है ब्रू जनजाती घुमकर जनजाती है ऐसे में ब्रू जनजाती को किसी एक स्थाई निवास के लिए सेहमत करना भी बड़ी समस्या है बुरू जनजाथी को मूल स्थान प्रत्यावर्टन के लिए आधार भूद सुविधाओं जैसे भोजन, निवास, सिक्षा और स्वास्त आध की जरूत है जिसे उन तक पहुंचाना एक प्रमुक्च नौती रही है दरसल पूरूतर की अने जनजाथियों के समान बुरू भी एक महत्वपूर जनजाथी है जो कई सालों से अत्यधिक समस्याओं और असुरक्षा का सामना कर रही है सरकार दोरा जनजाथ के पूना प्रत्यावर्तन के लिए अनिक प्रयास किये गए लेकिन सरकार के लिए इनका अभी भी सुरक्षित प्रत्यावर्तन करना एक बड़ी चुनौती है प्रत्यावर्तन करना एक बड़ी चुनौती है